अच्छे बनावो चाय आच्चाय बनाएंगे अच्छे चाय बनाना एक आठ होती है अब हुझे थोड़ी थोड़ी आती है तो मैं दिखा रहे हूं कैसे बना दियू मैं चाह, आमी चाह के अमि कर्बाना है डखे हो, ननल रोखों में चाह दैखाऊ, तो चीनी आ चाह तो नेबोई.. और क्यूब्स, दूद, डेबू और टीबैक्स, तो चाय ले ली है, छीनी ले ली है, दूद ले ली है, शुगर क्यूब ले ली है, और लेमन और टीबैक्स. तो चलिए, चाय बनाते हैं, चलुद, चाव बनाबो, तो आमी ट्रेडिशनल चाव बनाबो, आर एमनी जेमनी चाव, फोरेनर्स राखे तो शेरोखमो बनाबो, देखी, किरोखम कोड़े चाटा बनाबो, एक गैस्टा के ओन कोड़े दिये ची, इसको आप अवन में भी बना सकते हैं, मैंने बोरो सिरु के जग में लिया है, थोड़ा सा पानी गरम कर रही हूँ, और अप अलग टाइट की चाय बनाऊंगी, तो उसके लिए मैंने ऐसे वाला अपना सॉस पैन ले लिया है, तो अब ये गरम हो चुका है, इटा गॉरम होएगा अच्य, इटा के नामि मैंने दो, जब तक ये बॉयल हो रहा है, हम ये सॉस पैन में हाफ कप, आधा कप जॉल निये निला, एक कप चा बनाऊंगी, तो मैंने हाफ कप पानी इसमें डाल दी है, एक कप चाय जोने आधा कपी जॉल दीगो, एटाते दिये दो, टू स्पून, टू टी स्पून, ये जो टी स्पून है, इसका टू टी स्पून, लेकिन थोड़ा कम, बहुत ज्यादा नहीं, और अगर आप कम छकर पसंद करते हैं, तो एक टी स्पून भी बस हो जाएगा, ये टी स्पून है, इस से थोड़ा कम देना पड़ता है, अच्छी चाय के लिए, बनाने के लिए, त मैं ये उबलने लगा है, बॉयल होते लिएगे छे, एक स्पून चा दिये दो, एक चमच चाय दिये दो, एक चमुच्चा, इबर एटा फॉम कोरे दो, वो सिम कर देंगे, उसको ज्यादा नहीं उबलना है, और हाप कप दूद दे देंगे, हाप कप पानी, हाप कप दूद टू स्पून से थोड़ा कम शुगर और एक चमच चाय, तो आधा काप जौल, आधा काप दूद, दू चामुचे चकौम चीनी और एक चामुच चा, दिये एटा के सिम कोर रागो, ये बहुत इंपोर्टेंट है अच्छी चाय के लिए, हमने एक दम सिम करके रखी है, ये धीरे धीरे उबलेगी, तो ये दूद वाली चाय, ऐसे अच्छी बनती है, और एक टाइम बनाएंगे, थोड़ी दिर के बाद, इसको उबलने के लिए वेट करते हैं, इंतजार करते हैं, आमरा एटा जो तक्खोन फूट चे, तक्खोन एटा सिम कोर राखता हुए, एटा इटा मी फिल्टर जॉल ही निये चिला, तो ये खुब गौरूम ना फुटले और चोल बे, ये मैंने फिल्टर वाला पानी दिया है, तो ये नहीं भी उबलेगा, तो भी चलेगा, ये अवन में भी आप लग सकते हैं, नॉर्मल पात्रोते हो जॉल्टा फुटाते पारें, नॉर्मल अपना ये सॉस्पेन में भी ये पानी हम उबाल सकते थे, पानी उबल रहा है, अब हम इसको बन कर देंगे, इसको ले लेते हैं, अब ये गरम पानी से हम चाई बनाएंगे, तो हमने इसमें डाल दी है, और एक कप में डाल दी है, दो टाइप की चाई बनाएंगे यहाँ पे, और अब इसमें दो, ये जो क्यूग्स होते हैं, एक क्यूग, एक चमच चीनी होती है, तो दो हमने इसमें डाल दिये, दो डाल दिया है, और एक पैक लिया है, चूकि ये रेट्टी या ब्लैक्टी जिसको होते हैं, तो इसमें थोड़ा सा ही इसको डिप करना है, ज्यादा ने डिप करेंगे, क्योंकि ये रेट्टी है, तो बहुत थोड़ा हमने इसमें डिप कर दिया, ये एक बैग में दो आराम से बन जाती है, तो ये मैंने दो बना ली, दो बना लिये हैं, और अब इसको घोल देते हैं, अगर चीनी डालना है इसमें, तो इसमें बिना चीनी के भी आप खा सकते हैं, और अगर लेमन टी बनाना है, लेमोन दिये बाना ले परे, एक टा आधाले वू, चेक टुकॉम, उटा केर पुड़े दिये दिये, तो ये लेमन टी बन गया है, एक, तो लेमन अगर निचोड दिया, तो ये लेमन टी, और ये प्लेन टी, और अगर मिल्क वाली चाय बनाना चाहते हैं, तो ये जो टी बैग है, उसको जादा दे डिप करना है, इसको जादा दे डिप करेंगे, और फिर इसमें जो दूद है थोड़ा सा डाल देगे, ये लाइप टी बनती है, हलका चाह होए, एटा ते, खुब स्ट्रॉंग ची च ये देखिए, धीरे से उबल गया है, अब इसको थोड़ा एसे शेक करेंगे, तो ये हमारी बन गए कड़क चाह, और अगर आपको मसाला वाला चाह चाहिए, मोशला वाला चाह चाहिए, तो एते डिपन अलाच, दालचिनी, लोबंगो, अगर ठंडियों में चाह पी रहे ह हैं, तो अद्रक, थोड़ा कुटके लॉंग, इलाची, काली मिरी और दालचीनी दाल के भी बना सकते हैं, जब पानी बोयल हो रही थी, तब वो चाह में डाल सकते हैं, कोई भी चाह में, सब टाइप के चाह में ये डल सकता है, अब ये चाह कड़क चाह बन गई है, हम इसक चाह बन गई हमारी कड़क चाह, आपको बताऊंगी कि ये जो कप है, more than 40 years old है, बेंगॉल में बेंगॉल पॉटरी बुल के फेमस पॉटरी थे, जहां पे ये बनी थी, उन्हें ब्यूटिफल सिरामिक्स बनाते थे, लेकिन वो पूरा बन हो चुका है, तो ये एक पीस मेरे के पास अभी भी है, मैं उसको बहुत सम्हाल के रखती हूँ, आमी खुब बुचिये राकी, बेंगॉल पॉटरी रेटी पॉटरी, चुलीश पॉच्छोडे रो बेशी ये तर बॉयश, तो आमी ये तर खुब शामलिये राकी, एक काप्टा की दावून लागे देखते द इसमें हम टू स्पून से कम डाल देंगे शक्कर और रोचा बाना नो शमय मौने रख देंगे, एक्टम कम चापा तरीता हुए, देखिए एक्टम कम डालना है, बस उबालना निये बन कर देना है, पत्ता चाय जो होता है वो डालेंगे और इसको ढखके रख सकते हैं, लेक लेकिन जादा नहीं डालना है, बहुती कम डालना है, एक्टम कम डालता हुए, इसको भी छन लेते हैं, छेके निलम कि मुँआ पहुँ कि माल बहुतिक कि एके रह, प्रस्ट इपकOn कर मालना है कि छोड़िए जते हैं, यह आ खरुए तो यह बन गए हमारे चाए ती दाइं बाई